भारतीय जनता पार्टी की नई साजिश, पहले सांसदी छीनी, फिर घर छीना और अब नागरिकता छीनने की तैयारी। क्या Rahul Gandhi की बढ़ती लोकप्रियता से डर गई है भाजपा? नमस्कार दोस्तों, Rahul Gandhi की भारतीय नागरिकता रद्द करने को लेकर भारतीय जनता पार्टी के नेता subramanian swamy ने याचिका दायर की थी, जिस पर Delhi High Court जनहित याचिका की तरह सुनवाई करने को तैयार हो गया है। Delhi High Court ने कहा है कि भाजपा नेता subramanian swamy की याचिका को जनहित याचिका माना जाना चाहिए। बता दें दोस्तों, स्वामी ने अपनी याचिका में कांग्रेस नेता Rahul Gandhi की भारतीय नागरिकता रद्द करने की मांग पर गृह मंत्रालय को निर्णय लेने का निर्देश देने की मांग की है। न्यायमूर्ति sanjeev narula ने मामले को जनहित याचिकाओं से निपटाने वाली रोस्टर बेंच को भी भेज दिया है। इस मामले की अगली सुनवाई 26 सितंबर को होगी। सुनवाई के दौरान अदालत ने subramanian swamy से पूछा कि इस तरीके के मामले में उनका कानूनी रूप से स्वीकार्य अधिकार क्या है। न्यायमूर्ति नरूला ने कहा कि अगर कोई अधिकार है तो इसे जनहित माना जाना चाहिए और इससे ज्यादा नहीं। अदालत ने स्वामी से कहा कि मामले में कोई कानूनी रूप से स्वीकार्य अधिकार नहीं मिल पाया है जिसे लागू किया जा सके। इस पर स्वामी ने यह भी कहा दोस्तों कि अगर अदालत को लगता है कि याचिका को जनहित याचिका के रूप में सुना जाना चाहिए तो यह अदालत के अधिकार क्षेत्र में है, वो इसे जनहित याचिकाओं से निपटाने वाली पीठ को भेज सकते हैं। लेकिन इसमें गौर करने वाली बात यहाँ पर यह है दोस्तों कि भारतीय जनता पार्टी को अचानक से Rahul Gandhi की नागरिकता का ख्याल कैसे आ गया? आखिर अचानक Rahul Gandhi की नागरिकता, Rahul Gandhi का भारतीय होना भारतीय जनता पार्टी को खलने क्यों लगा है? आखिर BJP नेताओं को Rahul Gandhi से किस बात का डर सता रहा है? कहीं ये Rahul Gandhi की बढ़ती लोकप्रियता का डर तो नहीं है? दोस्तों, इसके पीछे की सबसे बड़ी वजह 2024 के लोकसभा चुनाव में Rahul Gandhi का जबरदस्त प्रदर्शन है। जी हाँ दोस्तों, इस बार के चुनाव में Rahul Gandhi की जो लोकप्रियता है वो काफी बढ़ी है। अगर आप सोशल मीडिया पर देखेंगे, यूट्यूब पर देखेंगे तो Rahul Gandhi को सुनने वाले, देखने वालों की जो संख्या है वो कहीं ना कहीं मोदी जी से ज्यादा बढ़ चुकी है। अब Rahul Gandhi को लोग ज्यादा सुनना पसंद करते हैं क्योंकि Rahul Gandhi जनता के बीच में जाते हैं, जनता के मुद्दों को उठाते हैं, इसीलिए जो जनता है वो भी Rahul Gandhi को अपना नेता मानने लगी है। और दूसरी बात यह भी है कि Rahul Gandhi 2024 के लोकसभा चुनाव में अपनी दोनों ही सीटों पर जबरदस्त प्रदर्शन करके आगे आए थे। उन्होंने दोनों ही सीटों, चाहे वो रायबरेली की सीट रही हो, चाहे वो उनकी वायनाड वाली सीट रही हो, दोनों जगह Rahul Gandhi जीते। और रही बात अमेठी सीट की, तो स्मृति ईरानी Rahul Gandhi को लगातार चैलेंज करती रही, लेकिन Rahul Gandhi ने वहां से बिना लड़े चुनाव जीत लिया। अपने एक कार्यकर्ता को वहां से लड़ाया और वो सीट भी राहुल ने अपने कब्जे में ले ली। स्मृति ईरानी जैसी नेता को भी Rahul Gandhi ने हरा दिया। ऐसे में कहीं ना कहीं Rahul Gandhi की लोकप्रियता का डर अब भारतीय जनता पार्टी के सिर पर चढ़ने लगा है। लोगों का कहना है कि भाजपा अब घबराई हुई है। अब तक तो जैसे तैसे मोदी के सहारे भारतीय जनता पार्टी की नैया पार लग रही थी। Rahul Gandhi को बदनाम करने के लिए IT cell active कर रखा था, लेकिन अब मोदी रिटायर होने वाले हैं और IT cell की जो मेहनत है वो बेकार होती हुई नजर आ रही है Rahul Gandhi की लोकप्रियता के आगे, क्योंकि Rahul Gandhi अब खुद जनता के बीच में है और जनता खुद अपनी आंखों से Rahul Gandhi को देख रही है। इसीलिए भाजपा का जो IT cell है उसके सारे हथकंडे अब फेल हो चुके हैं। Rahul Gandhi को साइड लगाने के लिए अब BJP के पास सिर्फ एक ही हथकंडा बचा है, वो है उनकी नागरिकता छीन लेना। किसी तरीके से ये साबित कर लेना कि भारतीय Rahul Gandhi भारतीय हैं ही नहीं। अब दोस्तों, Rahul Gandhi के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी का ये हथकंडा कहीं ना कहीं ये दिखाता है कि भारतीय जनता पार्टी Rahul Gandhi से खौफ खाए बैठी हुई है। इस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।